सब्सक्राइब कीजिए हमारे इस यूटूब चैनल को और दबाएए इस नौट्फिकेशन बेल को ताकि आपको मीड़ सके हमारे नए वीडियो की जनकारिया आपको सबसे पहले हलो फ्रेंड्स में राकेश कुमार आप सभी का इस यूटूचन पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं तो फ्रेंड्स आज हम इस वीडियो में गुलूगन के बारे में बताएंगे और इसका जो है पुछी तरह से डिटिल बताएंगे कि आप किस पकार से आप इसे इसे इस्त के आधि या वो लगभग एक घज का है इसे इस्तमाल करने के लिए आपको एक्स्टेंशर व्लकbla कि जोएद पर सकती है तो चलिए इसे इस्तमाल करने के लिए आपको आगे में आप देख पा रहे हैं एक स्टैंड दिया हुए यह आम मोड औरम्स इंडि आपको夏 लूगन और रखना होगा और जब आप इसे इसमाल नहीं करेंगे तो इसे आप पिछे की और कर सकते हैं तो चलिए हम आपको बताते हैं से किस परकार से इसको निकालते हैं इसे लगाने के लिए आपको दोनों तरफ से इसके खीच कर आपको इसके छेद में लगाना होगा यदि आप स इस तरह से आगे की और करके आप इस glue gun को आप रख सकते हैं जिससे कि आपको या जो इसका आगे वाला portion जो है टेबूल पर सटेगा नहीं यह इसे आप पिछे की और करते हैं तो यह टेबूल पर आपको इसका glue gun जो है गिरता बाद देख जाएगा इस stand को हटाने के लिए आप यहां से दोनों हाथों से पूस करके आप इसे निकाल सकते हैं इसमें दो मोड आपको दिखी जाएगा इस यहाँ एक छीद दिया हुआ है इस छीद में आपको इस पीन को लगा देना है और आगे पिछे जो है stand को आप यहां से कर सकते हैं तो चलिए हम इसके अंदर क्या-क्या पार्ट्स होते हैं सारे पार्ट्स को हम आपको दिखाएगे इस गुलू गन के साथ हमें एक गुलू दिया गया था जो की बहुत ही चोटा था इसे इस्तमाल करने के दौरान वह गुलू जो है इसके अंदर ही रह गया है हम इसे खोल का हम आपको दिखलाएंगे और इसके सारे पार्ट्स को बारे में हम आपको बताएंगे जब इस तरह से आप इस कौफर को खोलेंगे तो आपको इस तरह से गुलू गन का जो है आपको गेर और इसका हीटिंग अलेमेंट आपको यहां दिखने को मिल जागा इस गेर को यहां एक खाच दिया हूआ है उस खाच में आपको बठाकर है इस तरह से आगे पीछे करेंगे तो याँ गेर फुरी तरह से घुलू को आगे की ओठेलता है इसे बैक की ओड करने के लिए आपको यहां एक स्प्रिंग इसमें लगावा होता है तो चलिए हम इस गेर को हम निकाल लेते हैं गेर को निकालने से पहले हम यहां इसके स्प्रिंग को पहले निकाल लेंगे उसके बाद हम इस हीटिंग एलिमेंट के बारे में आपको बताएंगे यह हीटिंग एलिमेंट जो है हमें यह 60 वाक का एलिमेंट इसमें लगाई लिए जो कि आम-engersपा 35 वाक 6 वाक। 35 वार 9 9 space जो एलिमेंट लगा लगा रहता है उससी तरह का यह एलिमेंट इसमें लगा उए है लेकिन यह जो है छोटा है और यह जो है एक के गोल्ड सुमातार जो है इस तरह का कि चद्रे का बना हुआ है इसमें ग्लू जो है इसके अंदर हीटिंग होकर जो है गोंद के तरह बाहर की और निकलता है कि इस ग्लू को गड़िए इसमें 35 वार्ट का आप इलमेंट लगा सकते है यह थी करा आप या मार्केट से आपको 60 वाट का जो या 35 वाट का जिस्तना भी आपका एलिमेंट वाटेज लगा हुआ है आप उसे इसमें लगा का उसे रिपेर कर सकते हैं इस हीटिंग एलिमेंट में हमने सप्लाई दे दिया है आप देख पारे हैं कि इसमें से जो गलू है पाहर की और निकल रहा है यह काफी हीट होने कारण हम इसे प्लास से इसे पकड़े हुए है जब एक बार इसमें गलू अंदर जाने के बाद आप इसे निकालने सकते हैं जब तक आप इसे हीट करके आप पिछी की और नहीं निकाल लेंगे इस तरह के गलू गन में एक बार गलू डालने के बाद यदि आप सप्लाई दे देते हैं तो आपका गलू जो है दुबारा बापस सही तरीके से नहीं आप आएगा जब भी आएगा वो इस तरह से तूट कर आएगा तो आप यहां देख पा रहे हैं कि जो गलू को हमने पिछे की और से निकाला है तो यहां टूट कर निकल चुका है और बाकी जो है इस एलमेंट पाइप में लगा हुआ है फिर से उस गलू को लगाने के लिए आप इसके कोबर को भी अच्छी तरह से साफ कर दे उसके ना होगा साफ करके आप तभी इस गलू को आप इसके अंदर अच्छी तरह से बैठा पाएंगे और इसके बैक कोबर को भी अच्छी तरह से आप बैठा पाएंगे यदि आप इस गलू गन के हीटिंग एलमेंट को अच्छी तरह से साफ करके इसके बैक कोबर को नहीं लग कर लें ताकि इसमें कुछ गुलू जो है लगा ना रहें और दुसरा जो है गुलू घुसाने में हमें परसानी नव है तो चलिए हम इस गुलू को इसमें अच्छी तरह से घुसा दिया है और आप यहां देख पा रहे हैं कि एक छोटा सा एलमेंट दिया हुआ है और यह जो है एलमेंट जो है 60 वाट का है यदि आपका इस तरह का एलमेंट जो है खड़ाब हो जाता है तो सोल्डी एरन का जो है एलमेंट आप इसमें लगा सकते हैं तो आपको इसमें थोरा सा टेकनिक जो है अपनाना पड़ेगा इस एलमेंट को य को आप रिपैर कर सकते हैं इस गुलूहान को हमने local market से में पर्चीस किया था यहादी आप इससे और खड़ना का तो हमारे दिए 10 रुपे पर पीस आपको लोकल मार्केट से मिल जागा आप चाहे तो औरलाइन भी इसे ओडर करके आप उस गुलू को खड़ सकते हैं और इसे जब चाहे आप इसने इस्तेमाल कर सकते हैं आप इसे खुद से भी बना सकते हैं तो फ्रेंड्स आपको यह वीडियो अच्छी तरह से समझ में आ चुका होगा और आपको यह वीडियो पसंद भी आया होगा यह दि वीडियो पसंद आये तो प्लीज लाइक और सेर जुरू करें साथी साथ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले तो मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए जाहिन बंद मातरों